हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे इस चैनल एग्जाम घर में। दोस्तों एग्जाम घर के आज वीडियो में देखेंगे Atmosphere के बारे में देखेंगे, यानी कि वायुमंडल के बारे में देखेंगे। जितने भी वायुमंडल से सवाल बनेंगे उसके बारे में हम बहुत डिटेल स्टडी करेंगे इस चैनल में, इस एक वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, एग्जाम घर को सब्सक्राइब करना होगा। यदि वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Atmosphere के बारे में। देखिए सबसे पहले Atmosphere के बारे में यदि रफली जाने तो Atmosphere ये कुछ होता नहीं है। जो पृथ्वी के जो ऊपर की तरफ जो लेयर होता है उसी को हम लोग Atmosphere कहा जाता है। ये जो आपको आसमान एकदम साफा दिखाई देता है, नीला दिखाई देता है, इसके बीच में पांच तरह के आपको Atmosphere होता है जो कि दिखाई नहीं देता है। वो पांच Atmosphere कौन सा है, जैसे कि आप ये नीचे ही आप ये अर्थ देखेंगे, अर्थ की तरफ एक troposphere हो गया, stratosphere हो गया, mesosphere है, thermosphare और ये exosphere. exosphere मतलब बाहरी वातावरण जितने भी है उसको हम exosphere कहते हैं। तो ये पांच तरह के आपको Atmosphere देखने को मिलेंगे। अब इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि इस Atmosphere में आखिर होता क्या है, ये Atmosphere इतना ज़रूरत क्यों होगी पढ़ने के लिए। तो सबसे पहले एक समरी जान लेते हैं कि जो troposphere है ये केवल लगभग 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर होता है और लगभग ये 32 किलोमीटर की ऊंचाई पर stratosphere जहाज वहाज उड़ाता है और ये लगभग 50 से 60 किलोमीटर के आसपास mesosphere और उसके बाद thermosphare 60 से लगभग 600 किलोमीटर के आसपास होता है। और उसके बाद जितने भी लेयर है उसके बाद exosphere, exosphere में हाइड्रोजन और हीलियम के बहुत सारी बहुलता होती है। चलिए थोड़ा सा डिटेल इसके बारे में स्टडी करते हैं। जैसा कि आपको बताया कि जो troposphere है ये लगभग 10 से या 12 किलोमीटर का आसपास होता है। 10 या 12 किलोमीटर के आसपास troposphere होता है। उसके बाद लगभग 10 से यानी कि 12 से लगभग लगभग 30 या 32 किलोमीटर के लिए क्या होता है stratosphere, ये 30 या 32 किलोमीटर तक stratosphere होगा। अब सबसे पहले जानते हैं कि troposphere में आखिर होता क्या है। troposphere में जो है जितने भी बारिश होता है, बारिश होता है, बारिश के घटना troposphere में होता है। ये सब बादल उदल जितने भी बादल उदल ये सब troposphere के अंतर्गत ही आता है। troposphere में यानी कि आप देखेंगे तो जितने भी बादल उदल दिखाई देंगे, बारिश उरिश होगा troposphere. यदि आप troposphere से थोड़ा ऊपर जाएंगे तो होगा आपको मिलेगा एक stratosphere मिलेगा। थोड़ा troposphere से थोड़ा सा हम ऊपर जाते हैं, ये मिलता है stratosphere. अब stratosphere में क्या होता है कि, कि जितनी भी बारिश उरिश की घटना ये तो सब तो troposphere में घटित होगा, इसलिए stratosphere में एकदम मौसम एकदम शांत रहता है, एकदम मौसम और टेम्परेचर दोनों शांत रहता है, इसलिए stratosphere को सबसे अच्छा माना जाता है जहाज़ वहाज किसी वायुयान उड़ाने के लिए stratosphere, यानी कि जितने भी वायुयान हैं वो stratosphere में उड़ता है। कारण कि stratosphere एकदम स्थिर रहता है, उसमें ना बिजली कड़कने की टेंशन होती है और ना ही बारिश की, इसलिए stratosphere में सीधा सीधी जहाज़ उड़ता है। और एक stratosphere में एक होता है ozone layer, most important layer है ओजोन लेयर। ये ऑक्सीजन के थ्री अणु से बने हैं, यानी कि ओ थ्री इसे कहा जाता है ओजोन लेयर। अब ओजोन लेयर का कार्य क्या होता है, ये सूर्य की किरण तो जाहिर सी बात है पृथ्वी तक आएगी, सूर्य की किरण पृथ्वी तक आएगी। सूर्य में हानिकारक बहुत सारे पदार्थ मौजूद होता है जो कि आपके चमड़ा पे डायरेक्ट पड़ जाए तो चमड़ा कैंसर होने की खतरा होती है। लेकिन ओजोनोस्फीयर क्या करता है कि ओजोनोस्फीयर वह सब किरण को अपने तरफ अवशोषित कर लेता है और हमारे तरफ सुरक्षा, हमारे तरफ एकदम शुद्ध किरण पहुंचाता है, यानी कि ये एक सुरक्षा कवच का कार्य करता है। केवल हम ही लोग नहीं, सभी पेड़ पौधे के पेड़ पौधे होंगे तो ऑक्सीजन का, यानी कि सभी चीज़ का ये सुरक्षा के लिए काम करता है। इसलिए ओजोन लेयर को क्या कहा जाता है, पृथ्वी के सुरक्षा कवच कहा जाता है ओजोन लेयर को। अब ओजोन लेयर के पृथ्वी की सुरक्षा कवच कहते हैं। अब कितने लोग वो कहेंगे कि सर ये ओजोन लेयर धीरे धीरे क्षति हो रहा है, बहुत सारे सुने हैं। हाँ ये सही बात है। आप ये जो देखेंगे, ये देखिएगा ध्यान से देखिएगा तो ओजोन लेयर से भी ऊंचा चला गया, यानी कि ओजोन लेयर धीरे धीरे क्षति की तरफ पहुंच रहा है। लेकिन इस पे बहुत सारे सरकार ने बहुत सारे नियम बनाए, बहुत सारे जैसे मतलब प्रोटोकॉल है, क्योटो प्रोटोकॉल, ये सब प्रोटोकॉल है, इसके चलते ओजोन लेयर का अब धीरे धीरे भरण हो रहा है। अब stratosphere के बाद आते हैं mesosphere. ये mesosphere के कहा जाता है stratosphere. mesosphere में कोई खास होता नहीं है, इसमें केवल जो आपको उल्का उल्का के आसपास दिखाई देंगे कि ये सब mesosphere के आसपास दिखेंगे। एक इम्पोर्टेंट है ये thermosphare. thermosphare में क्या होता है कि जो छोटा मोटा जो रॉकेट है, रॉकेट इसी रास्ते से होकर जाता है ionosphere में, यानी कि ionosphere यानी कि thermosphere is also called ionosphere, ionosphere कहा जाता है। इसी में जितनी भी सेटेलाइट है, जितने भी सेटेलाइट जैसे आप घर पे देखते हैं डी टी एच ये सब डिश टी वी लगा के, वो कहाँ से पकड़ता है, इसी सेटेलाइट से पकड़ता है। और ये सेटेलाइट कहाँ मौजूद होता है, ये सेटेलाइट ionosphere या thermosphare में मौजूद होता है। अब आप बताएंगे कि सर उतना ऊंचा से कैसे आ जाता है, ये तो लगभग 600 किलोमीटर के आसपास ऊंचा ही है, उतना ऊंचा से कैसे आ जाता है? हाँ, क्योंकि वह प्रकाश के चाल इतना उसका, प्रकाश के चाल इतना उसका रेंज होता है। और आप देखेंगे कि कहीं कहीं लाइव चलता है, आप केवल उस छतरी के माध्यम से लाइव देख लेते हैं, इसलिए प्रकाश की चाल इतना बहुत ही तेज़ चलता है, इसलिए आप लाइव देख लेते हैं। ये था कुछ स्फीयर पृथ्वी के, ये था पृथ्वी के पांच स्फीयर के बारे में जाने, troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphare is and की ionosphere या exosphere. अब exosphere के बारे में देखेंगे, exosphere में हाइड्रोजन प्लस हीलियम की महानता होती है, क्योंकि exosphere सबसे बाहरी स्फीयर है, यानी कि अंतरिक्ष आप मान सकते हैं exosphere. और जितने भी स्फीयर है ये सब ये सब स्फीयर देखेंगे तो आसमान काली दिखाई देगी। तो ये थे फुल समरी इंफॉर्मेशन। सबसे पहले तो वीडियो को सबसे ज़्यादा लंबा नहीं ले जाना चाहेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर से ज़रूर वीडियो लाइक कीजिए किए होंगे, और वीडियो पसंद आए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे जितने भी आपको वीडियो का नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आपको मिले। सो धन्यवाद।